हेलो भाई, कैसे हैं सब? तो मुझे लगता है सब ठीक ही होंगे। तो देखिए, आज जो हम जो Renualt Triber के साथ एक नया एक्सपेरिमेंट करेंगे कि उसका देखिए काफ़ी लोगों के दिमाग में डाउट होता है कि इस गाड़ी की जो ज़्यादा वेट कैरी करेगी तो उसके हिसाब से ये कैसी टॉप स्पीड अचीव कर पाएगी, या मतलब कैसे नॉर्मल तरीके से हम इसमें क्रूज़ कर सकते हैं, क्या ये हंड्रेड भी टच करवाएगी। तो ऐसी कुछ चीज़ों का आज हम डाउट क्लियर करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो ये देखिए, पहले गाड़ी को पूरी तरह से लोड कर लेते हैं, क्योंकि आज ज़रा सामान था तो मैंने सोचा देखिए थोड़ा बहुत इसकी टेस्टिंग भी हो जाएगी। तो देखिए कुछ ये भारी है, कुछ हल्का है, मतलब ठीक सामान है। देखिए आप देख लेंगे बाद में। ये देखिए पूरी तरह से भर गया है। अभी एक बंदा एक और आएगा इसमें। तो देखिए अब मैं आपको दिखाता हूँ सीधा उधर ही अच्छे से रोड पे जब हम मिलेंगे जो फोर लाइन पे, जहाँ पर ज़्यादा स्पीड अचीव कर पाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये देखिए अब पूरी तरह से ये गाड़ी अब जो हाईवे पे आप देख रहे हैं तो काफ़ी अच्छे तरीके से जो चल रही है। और देखिए 99 और ये 100 हो चुका है। तो देखिए काफ़ी अच्छी 103 पे आ गई। देखिए तो काफ़ी अच्छी स्टेबल इस टाइम पे। तीन बंदे हम इसमें बैठे हैं, बाकी सारा सामान गाड़ी पूरी तरह से फुल है। तो देखिए काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी आ रही है गाड़ी में, ऐसा कुछ गाड़ी में कोई भी दिक्कत नहीं लग रही। देखिए बिल्कुल आराम से चल रही है और मुझे तो फील भी नहीं हो रहा। देखिए बाकी ये जो हमारे जो शीशे वगैरह है वो सब कुछ खुले हैं। तो आज तो वहाँ पे देखिए इतना कुछ साउंड इंजन का भी मतलब नॉइज़ वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा है। जो हवा का तो चलिए होगा ही, लेकिन यहाँ पे मज़ा आ रहा है। देखिए सारी जो गाड़ी पे थोड़ा बहुत आप कहें कि विंड भी घुस सकती है, तो काफ़ी अच्छे तरीके से गाड़ी चल रही है। तो देखिए ये डाउट काफ़ी लोगों के पास था कि ये गाड़ी कैसी चलेगी लॉन्ग राइड पे, मतलब जो लॉन्ग जब आप हाई स्पीड पे जाएंगे ज़्यादा वेट के साथ तो काफ़ी अच्छी। देखिए मैंने आपको एक प्रूफ के साथ बता दिया कि काफ़ी गाड़ी हमने भरी हुई थी, तो उसके साथ देखिए 105 तक तो ऐसे नॉर्मल, 104 तक ऐसे नॉर्मली पहुँच गई, कुछ पता ही नहीं लगा। तो देखिए ये बात है इस गाड़ी के बारे में जो मैं आपको काफ़ी काफ़ी कहता हूँ कि जिस हिसाब से ये गाड़ी आपको चलाती है, मतलब इस गाड़ी का ऐसा ये पावर लीनियर तरीके से डिलीवर करती है। मतलब ये पावर आपको ऐसे नहीं कि एकदम ज़्यादा पिकअप देगी, मतलब ऐसा होगा इस गाड़ी में कि एक लीनियर पावर देती है कि चढ़ती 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 चढ़ी जाती है बड़ी स्पीड पे। तो इस तरीके का इस गाड़ी का इंजन है। और अगर आप ज़्यादा ही इसे ऐसा माने कि ये बहुत ज़्यादा फास्ट दौड़ाएंगे, बहुत ज़्यादा मतलब पिकअप लेंगे, तो ऐसा इस गाड़ी का नेचर नहीं है। थोड़ी सी क्रूज़र टाइप में गाड़ी, आपको पता ही होगा, मैं बाइक का रिव्यू मतलब आपको एग्जांपल देता हूँ कि बाइक के जैसे क्रूज़र बाइक होते हैं उस तरीके से इस गाड़ी को आप चलाएंगे तो काफ़ी अच्छी होती है। एक नॉर्मल स्पीड पर गाड़ी को सेट करके काफ़ी अच्छे तरीके से चलती है। बाकी देखिए स्टेबिलिटी की बात करें हाई स्पीड पर तो काफ़ी अच्छी गाड़ी चली, ऐसा कुछ इसने प्रॉब्लम नहीं दी। और वहीं बात करें अगर आपको एक और आई होगी वो होगी इसके एनगेज लेवल पर, मतलब साउंड पर इंजन से नॉइज़, तो उस स्पीड पे 105 की तो देखिए कोई भी नॉर्मल स्पीड से लग रही थी, बिल्कुल कोई ऐसा नॉइज़ नहीं आ रहा था।
गाड़ी के इंजन से, तो काफ़ी अच्छी चल रही थी। और एक बात मैं आपको बताऊं तो देखिए इस ये जो हमने स्पीड अचीव की है गाड़ी ने बिल्कुल कुछ ऐसा भी नहीं फील हुआ कि बहुत ज़्यादा गाड़ी के इंजन पर स्ट्रेस है, कुछ भी नहीं है, मतलब नॉर्मल तरीके से ये वहाँ पर चली गई उस स्पीड पर। तो देखिए 105 की स्पीड मतलब हमारे जो सामान के साथ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। तो देखिए यही था एक वीडियो में कि 1000 सीसी गाड़ी के लोग अगर 7 सीटर बनाएंगे, पावर थोड़ी सी बढ़ाएंगे तो कुछ इस तरीके से उसके चलती है। बाकी आप मान के चलिए इस तरीके से चल रही तो मुझे लगता है 120 तक तो आप इसे नॉर्मल तरीके से ले ही जाते हैं, अगर ऐसे कुछ भर के ले चलेंगे उसके बाद भी चली जाएगी। लेकिन अभी तक हमने 120 के ऊपर तो इसे ले नहीं गए तो कभी भी, तो बाकी उससे बाद मैं नहीं कहूँगा। लेकिन इन जो मुझे लगता है जैसे आप इन स्पीडों पे चलेंगे तो काफ़ी अच्छा आपके लिए सेफ भी होगा। तो देखिए यही था वीडियो में, तो वीडियो आपको अच्छी लगी हो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।